तो साथियों, आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश समान ज्ञान, जो कि भिंड जिला से एमपीजी के पॉइंटों को हम देखेंगे, जो कि आने वाले मध्य प्रदेश के जो भी एग्जाम होंगे उन सभी परीक्षा में सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए साथियों, देरी न करके हम आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। मध्य प्रदेश समान ज्ञान जो कि हम भिंड जिला से एमपीजी के पॉइंटों को हम देखेंगे और यह पार्ट टू है। साथियों, पिछले वीडियो में मैंने भिंड जिला से पार्ट वन को कवर करा दिया है और इस पार्ट टू पर साथियों जितने भी पॉइंट हैं, जितने भी भिंड जिले से एमपीजी के, के क्वेश्चन बनते हैं उन सभी को मैं आज पूरा कवर करा दूंगा। तो चलिए साथियों, सबसे पहले हम पहला पॉइंट की बात करते हैं। भिंड जिला को भी खनिजों में समृद्ध नहीं कहा जा सकता है। जैसे कि मैंने मुरैना जिला को भी आपको बताया था कि मुरैना जिला भी जो है खनिजों के मामले में उतना ज़्यादा समृद्ध नहीं है। दूसरे पॉइंट हम बात करते हैं, भिंड जिला में कुछ मात्रा पर जो है चूना पत्थर पाया जाता है। तो यहाँ पर मैंने पिक वगैरह भी लगा दिया है जिससे आपको आसानी से समझ में आए और याद भी रहे। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं औद्योगिक क्षेत्र की। तो साथियों, भिंड जिले में सीमेंट कारखाना जो कि उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुआ था, जो है मालनपुर पर, और ये बड़े उद्योग के रूप में स्थित है। तो इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं तो साथियों, भिंड जिले में भुजुरियों का मेला लगता है और यह मेला महोबा की वीर योद्धा जो थे आल्हा उदल के नाम से संबंधित है। तो साथियों, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। भुजुरियों का मेला सावन माह के अंतिम दिवस पर भुजरिया प्रदान कर धूमधाम से मनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं साथियों किले से। तो साथियों, भिंड जिले में अटेर का किला स्थित है और अटेर का निर्माण भदौरिया राजा बदन सिंह, महासिंह और भक्त सिंह द्वारा जो है सोलह सौ चौंसठ से सोलह सौ अड़सठ के काल में जो है स्थापित किया गया था। तो साथियों, यहाँ पर आप देख सकते हैं अटेर का किला जो कि भिंड जिले पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि इस किले का नाम पर भिंड जिले को जो है प्राचीन काल में भदावर के नाम से जाना जाता था। तो दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि जितने भी मैंने ये पॉइंट आपको बता रहा हूं एक एक ज़िले से, सभी पॉइंट आपके लिए इम्पोर्टेंट होंगे और इन्हीं पॉइंटों से आने वाले मध्य प्रदेश में जो परीक्षाएं होंगी, चाहे वो एमपी पुलिस से हों, पटवारी से हों या वन रक्षक से हों, एसआई के हों, जो भी होंगे दोस्तों, इन्हीं पॉइंटों के बीच में से क्वेश्चन बनेंगे। तो इनको आपको अच्छे से याद रखना है। तो साथियों, अटेर का किला में जो है खूनी दरवाज़ा, बदन सिंह महल, बारह चंबा महल और हाथियापुर का दरवाज़ा भी स्थित है। तो इनको भी आपको याद रखना है, इनसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, भिंड जिले में वनखंडेश्वर मंदिर और शिवालय भी स्थित है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप पिक भी देख सकते हैं। तो साथियों, वनखंडेश्वर मंदिर का निर्माण वर्ष ग्यारह सौ पचहत्तर में राजा पृथ्वीराज चौहान के द्वारा जो है कराया गया था और साथ ही उसी समय से जो है इस मंदिर में अखंड ज्योति निरंतर जो है प्रज्वलित होती रहती है। तो इसको भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं साथियों, भिंड जिला की प्रसिद्धि का कारण। तो साथियों, भिंड जिले का जो गोहद क्षेत्र है वह धान का कटोरा कहा जाता है और इसीलिए जो है भिंड जिला प्रसिद्धि का कारण माना जाता है। और भी यह है कि जिला में जो चंबल नदी है वहाँ पर जो है बीहड़ क्षेत्र जो है वह डाकुओं के शरण स्थल के रूप में विख्यात है। तो इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। और साथियों, भिंड जिले के गोहद का किला जो है आकर्षण का केंद्र बना हुआ है और साथियों इन्हीं वजह से जो है भिंड जिला प्रसिद्धि का कारण माना जाता है। बात करते हैं हम भिंड जिले के राष्ट्रीय राजमार्गों की। तो साथियों, राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच बानबे और एन एच पाँच सौ बावन जो है यहाँ से राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं, तो इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, भिंड जिले में गोरी सरोवर के किनारे जो है एक प्राचीन गणेश मंदिर भी स्थित है और भिंड जिले का सबसे बड़ा गांव गहेली है। तो साथियों, इन पॉइंटों को आपको याद करना है या फिर आप नोट डाउन भी करते चलना है। आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे और इन्हीं से जो है एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट को हम देखते हैं, भिंड जिले में दंदरौआ मंदिर यहाँ एक प्राचीन मंदिर के रूप में जाना जाता है, तो इसको आपको याद रखना है। और साथ ही नेक्स्ट पॉइंट यह है कि भिंड जिले में प्रतिष्ठित हनुमान जी की मूर्ति है वह डॉक्टर हनुमान के नाम से प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर आप ये मूर्ति भी देख सकते हैं हनुमान जी की, जो कि ये भिंड जिले की जो है यह प्रसिद्ध हनुमान जी की मूर्ति है। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि भिंड जिले का नाम महान ऋषि भिंडी ऋषि के नाम से रखा गया है, तो इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है साथियों, भिंड जिले में बरासों के जैन मंदिर स्थित है। यह प्राचीन मंदिर है जो भगवान महावीर स्वामी की यात्रा के परिणाम स्वरूप है। यहाँ पर इस पिक के माध्यम से भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि नारद देव मंदिर भी भिंड जिले में स्थित है और साथ ही यह एक शिव मंदिर है जो सिंध नदी के किनारे स्थित है। यही जो है प्राचीन में महर्षि नारद जी ने आकर के और पूजा की थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं पिक के माध्यम से। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि भिंड जिले में गोहद का किला भी स्थित है। यहाँ आप देख सकते हैं यह है भिंड जिले में गोहद का किला। और साथ ही इस किले को सोलहवीं शताब्दी में जो है जाट राजा महासिंह द्वारा जो है बनाया गया था। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं साथियों, भिंड जिला मंत्रमुग्ध कर देने वाले वास्तुकला के लिए भी प्रसिद्ध माना जाता है। और साथियों, भिंड जिले से करीब तीस हजार सैनिक देश की सुरक्षा में लगे हुए हैं, जो कि आप इस पिक के माध्यम से समझ सकते हैं। तो साथियों, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि भिंड जिला भोपाल, इंदौर, जबलपुर के बाद जो है सर्वाधिक साक्षर वाला जिला है। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि भिंड जिला सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला है। वहीं नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, मध्य प्रदेश में सबसे कम वर्षा भिंड जिले के मऊ जो तहसील है यहाँ पर होता है। तो साथियों, इन सारे पॉइंटों को आपको याद रखना है।
नेक्स्ट पॉइंट यह है कि भिंड जिला मध्य प्रदेश का सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है। वहीं हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, भिंड जिले के गोहद क्षेत्र में जो है चावल की प्रसिद्ध किस्म जो कि काली मूछ वाली धान का उत्पादन होता है। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि भिंड जिले में राजस्व सर्वेक्षण प्रशिक्षण केंद्र भी स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट यह है, भिंड जिले का दहोदंश जो है हनुमान मंदिर के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। वहीं नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, भिंड जिले का मालनपुर जो है औद्योगिक विज्ञान केंद्र के लिए प्रसिद्ध है। तो साथियों इस तरीके से जो है हम भिंड जिले के जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट हैं और इनसे जो है एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं उन सभी को क्लियर कर लिए हैं। तो साथियों इन सभी पॉइंटों को आपको याद करना है या फिर आप इन सभी को जो है नोट डाउन कर सकते हैं। लगभग लगभग मैंने जो क्वेश्चन भिंड जिले से हमें एग्जाम में बन सकते हैं उन सारे पॉइंटों को मैंने कवर करा दिया है। तो चलिए साथ हम नेक्स्ट वीडियो पर मिलते हैं नेक्स्ट जिले के इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। जय हिंद।